नमस्कार दोस्तों, जय श्री श्याम। इस वीडियो में हम बात करेंगे जून 2024 के लिए जो न्यू स्कीम है उसके लिए हमें अपनी CA Foundation की प्रिपरेशन किस तरीके से करनी है। देखिए, जहाँ तक बात आती है CA Foundation की, तो जो चेंजेस फाउंडेशन लेवल पे हुए हैं वो बहुत डिफरेंट है और मैं कहीं ना कहीं इस बात को कहूँगा कि अब जो है पेपर लेवल कम से कम 20% जो है अपर एंड पे जाके सेट हो जाता है। खासकर अगर मैं बात करूं तो चारों पेपर्स के अंदर ही कुछ ना कुछ ऐसे पार्ट को ऐड ऑन किया गया है जिससे आपके एनालिटिकल स्किल्स को और ज़्यादा अच्छे से चेक किया जाएगा। लेकिन आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। ग्रूमिंग एजुकेशन एकेडमी जो कि एक सबसे अच्छा एक्सपीरियंस रखती है, आपको पूरा का पूरा हेल्प करेगी अपनी बुक से, अपने लेक्चर से, अपनी टेस्ट सीरीज से और जो भी वक्त वक्त पे अपडेट आएंगी उसके साथ। बस आप हमारे साथ जुड़े रहिए। अब मैं आपको बताऊंगा कि हमें किस तरीके से एक एक सब्जेक्ट को अपने प्रिपेयर करना है। बड़े ध्यान से सुनिएगा। देखिए, अगर मैं बात करूं CA Foundation की जून 2024 की, तो इसके अंदर हमें क्या स्ट्रेटजी रखनी चाहिए, किस तरीके से अपने सब्जेक्ट्स को जो है प्रिपेयर करना चाहिए, उसकी अगर हम बात करें तो देखिए, एट ए टाइम जो है कोई भी दो सब्जेक्ट, एनी टू सब्जेक्ट आप जो है पिक करें। और मैं उसके लिए आपको ये कहूँगा कि वो दो सब्जेक्ट किस में से पिक करने हैं, अकाउंट्स और लॉ। कोई इसमें से आपको एक सब्जेक्ट लेना है। और अगर मैं बात करूं नेक्स्ट तो वो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड या इकोनॉमिक्स, इसमें से कोई एक सब्जेक्ट आपको लेना है। सर बेस्ट कॉम्बिनेशन क्या रहेगा अगर आप बताना चाहें तो? सर मेरे हिसाब से आप लोगों का जो बेस्ट कॉम्बिनेशन रहेगा कि अगर वो आप अकाउंट्स उठा लें और सेकंड जो है आप क्वांट उठा लें, ये बेस्ट रहेगा। अदरवाइज आप लॉ के साथ भी क्वांट जो है उसको पिक कर सकते हैं। सर किस तरीके से पढ़ाई करनी है, क्या करनी है? देखिए, आप जब हमारा कोर्स लेंगे तो उसके अंदर आपको मिलेगा एक टास्क मीटर। टास्क मीटर क्या है? इसके अंदर हमने आपको पूरा बता रखा है कि जैसे अगर आपने अकाउंट्स शुरू किया तो किस तरीके से पढ़ाई करनी है। तो हमने पूरे अकाउंट्स के सिलेबस को 100 टास्क में लगभग डिवाइड कर रखा है। तो आपको कुछ नहीं करना, रोज के दो टास्क करने हैं, अपने आप 50 दिन के अंदर आपका अकाउंट्स का course with revision, with mock test papers, with test papers cover up हो जाएगा। सिर्फ उसको फॉलो करना है। सर मैंने आपका कोर्स नहीं ले रखा तो ले लो यार, सोचने वाली क्या बात है। चलो नहीं ले रखा तब भी बता देता हूँ। सिर्फ आपका तरीका ये होना चाहिए कि आप चैप्टर टू चैप्टर अपनी प्रिपरेशन करते जाएं और हर चैप्टर के बाद टेस्ट पेपर ज़रूर दें और उसे चेक ज़रूर करवाएं और जो आपकी गलती हो रही है उसको एनालाइज करें कि मेरी गलती एग्जैक्टली कहाँ पर हो रही है। ये बहुत ज़्यादा रेलिवेंसी रखता है। वंस आपके इसमें से कोई भी सब्जेक्ट पूरा हो जाता है, सपोज आपने अकाउंट्स और क्वांट शुरू किया, अकाउंट्स आपका ओवर हो गया, तो आप अगले सब्जेक्ट को पिक करें, that is आप लॉ उठा सकते हैं। और उस समय फिर अकाउंट्स के जो है आप मॉक टेस्ट पेपर देना शुरू कर दें फुल कोर्स के, ये बहुत ज़रूरी है।
मैं आपको ये बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप चारों सब्जेक्ट एक बार में उठाएं, क्योंकि उससे ना प्रेशर आएगा आपके ऊपर और अननेसेसरी आप पहले 10 दिन तो बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, 11वें दिन से ना आपका डीमोटिवेशन आना शुरू हो जाएगा। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा आराम आराम से रिलैक्स करके। मैं तो इवन ये कहता हूँ कि फर्स्ट वीक में आप सिर्फ अकाउंट्स पढ़िए, सेकेंड वीक के अंदर जो है आप अकाउंट्स के साथ क्वांट भी लेके आइए, फिर एक सब्जेक्ट खत्म करिए, फिर तीसरा उठाइए। जब एक सब्जेक्ट खत्म हो गया उसके मॉक टेस्ट करना शुरू कर दीजिए, फिर तीसरा खत्म हो गया फिर चौथा करिए, और जो दूसरा खत्म हो गया है उसके मॉक टेस्ट करिए। तो ये एक पूरी की पूरी स्ट्रैटेजी होती है जिससे आपको पढ़ाई करनी है। कोशिश हमेशा आपको ये करनी है कि एग्ज़ाम से जो है लगभग लगभग 45 से 60 दिन पहले आपका कोर्स पूरा हो जाए, ताकि आपको जो है एक सफिशिएंट टाइम मिले रिवीजन के लिए, मॉक टेस्ट पेपर्स करने के लिए। जितना जल्दी आप सिलेबस करेंगे उतने आप अच्छे नंबर लाने के चांसेस बढ़ जाएंगे। याद रखिएगा कि 300 प्लस का टारगेट रखिए, इससे नीचे का मत सोचिए, क्योंकि ये 300 प्लस कहीं ना कहीं आपकी आगे और भी हेल्प करता है। जब आप इंटर क्वालिफाई कर लेते हैं, आर्टिकलशिप के लिए अप्लाई करते हैं, तो अपना रिज्यूमे के अंदर लिखते हैं आप फाउंडेशन के अंदर क्या मार्क्स आए हैं, तो कहीं ना कहीं अगर वो 300 प्लस हैं तो आपके लिए कहीं ना कहीं एक एड ऑन एडवांटेज होता है। तो ये कुछ बातें हैं जो आपको इसी स्टेज पे पता लग जाए तो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहती हैं। फिर बाद में आप कहते हैं किसी ने हमें बताया नहीं, अरे जो बता रहा है उसकी बात ध्यान से सुनो, वो बता इसलिए रहा है क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ इसी इंडस्ट्री को इतने साल दे चुका है। हमारी पूरी की पूरी टीम डेडिकेटली आपके लिए हर समय खड़ी रहती है। इवन मैं बात करूं कि जो हमारा ये लास्ट अटेम्प्ट है दिसंबर 2023, आप विश्वास मानेंगे एग्ज़ाम के टाइम पर ऑन एन एवरेज रोज़ 1 लाख बच्चे उस चैनल को देख रहे थे। हाईएस्ट व्यूज़ अगर मैं बात करूं तो इस चैनल को मिले। एक एक वीडियो के ऊपर अगर हम बात करें तो जेन्युइनली 55 से 60 हज़ार व्यूज़ जो हैं हमारी वीडियोस के ऊपर आए। क्या है ये, बच्चों का प्यार ही तो है। इवन जो हमने बताया कि एग्ज़ाम के अंदर ये आएगा, वो बच्चों को वहाँ देखने को मिला। क्यों देखने को मिला? Because we have that much of experience, जिसकी वजह से हम आपको चीज़ें बता सकते हैं। कोई icai सेटिंग थोड़ी ना है। यही भरोसा, यही प्यार हम आप लोगों के लिए जून 2024 में भी मेंटेन रखेंगे। बस और बस आपको इतना करना है कि आंख बंद करिए और अब CA Foundation 9.0 का जो कोर्स है वो आपका पूरा अपडेट हो चुका है जून 2024 के हिसाब से, उसे परचेज करिए। नई बुक्स आ चुकी हैं, उन बुक्स को आप ले करके अपनी पढ़ाई शुरू करिए और जैसे जैसे टास्क मीटर में बताया जाता है वैसे वैसे अपनी पढ़ाई करिए। इससे ज़्यादा और कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। हम सदैव आपके साथ थे, सदैव आपके साथ हैं और सदैव आपके साथ रहेंगे। विश्वास रखिए, भरोसा रखिए। चार्टेड अकाउंटेंट अगर आपने सोचा है कि आप बनना चाहते हैं तो हमने भी ठाना है कि हम आपको बनाकर छोड़ेंगे। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय श्री श्याम।